दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही होगा, व्हाट्सएप में न्यू अपडेट आने के बाद यहाँ पर स्टेटस हट गया है और अपडेट्स आ गया है और नीचे में यहाँ पर चैनल दिखाई दे रहा है। न्यू अपडेट आने के बाद स्टेटस यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम आ रही है, जो स्टेटस म्यूट किए हैं वो स्टेटस दिखाई नहीं दे रहे हैं, वो नहीं मिल रहे हैं। तो कैसे आप म्यूट स्टेटस को देखेंगे, कैसे आप चैनल को यहाँ से हटाएंगे, स्टेटस वापस कैसे लाएंगे, अपडेट को कैसे हटाएंगे, ये सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो यहां पर हम पहले बात कर लेते हैं म्यूट स्टेटस कैसे देखेंगे। तो यहां पर दोस्तों जो स्टेटस आपने लगाया है वो आपको दिखाई देगा, आपके दोस्तों के स्टेटस आपको यहां पर दिखाई देंगे। अब पहले दोस्तों यहां पर हमें म्यूट स्टेटस दिखाई देते थे, लेकिन अब यहां पर क्या आ रहा है, व्यू अपडेट्स। इस पर हम क्लिक करते हैं तो जो स्टेटस हमने देख लिया है वो स्टेटस यहां पर दिखाई दे रहा है, म्यूट स्टेटस यहां पर दिखाई नहीं दे रहा है। तो म्यूट स्टेटस कहां पर दिखाई देगा, इसके लिए दोस्तों आपको यहां पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर म्यूट अपडेट्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहां पर दोस्तों आपने जितने भी स्टेटस म्यूट किए हैं वो सारे स्टेटस आपको दिखाई देंगे। यहां से आप स्टेटस को देख सकते हैं, दोबारा से यहां पर आप इसे अनम्यूट कर सकते हैं। तो आपको पता चल गया कि म्यूट स्टेटस कैसे देखते हैं। अब बात करते हैं इसे यहां से हटाएंगे कैसे, आप यहां पर चैनल कैसे हटाएंगे, अपडेट को कैसे हटाएंगे, स्टेटस वाला सेक्शन ऊपर कैसे लाएंगे। तो दोस्तों देखो, ये व्हाट्सएप का न्यू अपडेट है, ये यहां से हटेगा नहीं। अगर आपको इसे हटाना है तो आपको अपने व्हाट्सएप को डिलीट करना है और ओल्ड वर्जन आपको डाउनलोड करना होगा, जो व्हाट्सएप का पुराना वर्जन है। और इसमें दोस्तों रिस्क है, अगर आप अपना लेटेस्ट व्हाट्सएप को डिलीट करेंगे और ओल्ड वर्जन के अंदर लॉगिन करेंगे तो हो सकता है आपकी व्हाट्सएप की चैट, फोटोज, वीडियोस आपको ना मिले, वो सारे के सारे डिलीट हो जाए। अगर आपको वापस मिल भी जाते हैं तो ओल्ड वर्जन को दोस्तों आप ज़्यादा दिन तक यूज़ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ओल्ड वर्जन दोस्तों ज़्यादा दिन तक चलेगा नहीं, वो क्रैश हो जाएगा, आपको न्यू वर्जन डाउनलोड करना ही पड़ेगा। अगर आप ओल्ड वर्जन यूज करते हैं और वो क्रैश हो जाता है तो दोस्तों हो सकता है आपके व्हाट्सएप की जितनी भी चैट है, फोटोज, वीडियोस है, वो डिलीट हो जाए हमेशा के लिए, आपको दोबारा ना मिले। तो यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है, चैनल और अपडेट्स को यहाँ से हटाने के चक्कर में अपने व्हाट्सएप को डिलीट करके दूसरा व्हाट्सएप डाउनलोड नहीं करना है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक भी कर देना।